गुलाब जामुन किसे पसंद नहीं होते, सबको बहुत अच्छे लगते हैं। और इस तरह के बहुत ही स्पंजी, सॉफ्ट और रसीले गुलाब जामुन, और वो भी अगर घर में बनाकर तैयार किए जाएँ तो फिर कहना ही क्या। ये बहुत ही आसानी से हम घर में तैयार कर सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इनको बनाने का तरीका। यहाँ पर मैंने एक कटोरी मिल्क पाउडर लिया है, कोई सा भी मिल्क पाउडर ले सकते हो आप। और ये एक कटोरी ही चीनी लिए है मैंने, उसी कटोरी से नाप कर, और उसी कटोरी से एक कटोरी दूध लिया है। कढ़ाई में दूध डाल दिया है और अब इसमें हम मिल्क पाउडर मिला देंगे। मिल्क पाउडर को छान कर ले तो ज़्यादा ठीक है, ताकि लम्स कम से कम बने। इसको हम दूध में डाल चुके हैं और दो चम्मच सूजी डाल रही हूँ। ये नॉर्मल सूजी है जो बाज़ार में मिलती है मोटी वाली, वही सूजी से एक तो क्वांटिटी ज़्यादा हो जाती है और जो गुलाब जामुन है वो बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होते हैं। जो घी या तेल में हम फ्राई करते हैं वो भी बहुत कम सोखते हैं। और दो चम्मच मैं यहाँ पर डाल रही हूँ घी। आप तेल भी डाल सकते हो चिकनाई के लिए, क्योंकि जो मिल्क पाउडर है इसमें चिकनाई नहीं होती। दूध ठंडा ही लें, गर्म दूध ना लें। गैस की फ्लेम बंद है अभी। और इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे। अगर पहले से ही दूध गर्म कर लिया तो लम्स बहुत जल्दी बन जाएँगे और फिर उनको तोड़ने में थोड़ी सी समस्या होती है, टाइम लगता है। तो ठंडे दूध में ही हम इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। कुछ पाँच मिनट का समय लगेगा। और मिलाने के बाद अब हम गैस को चालू कर देंगे और लगातार कलची से इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि लम्स है वो भी टूट जाए और मिल्क पाउडर कढ़ाई में नीचे लगे नहीं, वरना मिल्क पाउडर बहुत जल्दी लग जाता है इस तरह से। और कुछ दो तीन मिनट में ही हमारा मिल्क पाउडर से मावा बनकर तैयार हो जाएगा। इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता, पूरे प्रोसेस में ही चार या पाँच मिनट का समय लगता है। ये देखिए लम्स भी नहीं रहे और जो हमारा दूध है ये गाढ़ा होने लग गया है। ये देखिए, और बहुत ही जल्दी मावा बन जाता है। ये दूध का मावा बन चुका है और इसको अब हम एक अलग बर्तन में निकाल लेंगे। जब ये सारा एक जगह इस तरह से इकट्ठा होने लग जाए तो इसको हम अलग बर्तन में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए।
कलची से हम इसको जितना उलट पुलट करेंगे, चलाएँगे, उतना ही हमारा मावा है, ये अच्छा बनकर तैयार होगा। इस तरह से ये जितना सॉफ्ट होगा, उतने ही हमारे गुलाब जामुन बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होंगे। तो इसको मैं थोड़ी देर इस तरह से अलट पलट कर रही हूँ। गैस की फ्लेम बंद कर चुकी हूँ मैं। और अब इसको एक बर्तन में निकाल लेते हैं ठंडा होने के लिए। और ये जब तक ठंडा होता है, हम चाशनी बनाते हैं। तो एक कटोरी मैं चीनी ली हूँ और इसी कटोरी से नाप कर एक डेढ़ कटोरी पानी लेंगे। एक कटोरी चीनी और डेढ़ कटोरी पानी। नाप के ही लेना है सारा। अंदाजे से मत लीजिएगा, पानी ज़्यादा लिया है क्योंकि गुलाब जामुन है, वो चाशनी ज़्यादा चाहिए उनको। ये कढ़ाई में मैं डाल चुकी हूँ एक कटोरी चीनी, डेढ़ कटोरी पानी और लगातार चलाते रहेंगे चम्मच चीनी में ताकि चीनी नीचे पेंदे में लग न जाए। ये लग जाती है नीचे और इसकी डली सी बन जाती है तो ऐसा ना हो, इसके लिए मैं लगातार चलाते हुए चीनी को पिघलाएँगे और इसमें एक या दो इलायची कूट कर डाल देंगे। आपके पास केवड़ा वाटर हो तो वो भी डाल सकते हो। मैं केवड़ा वाटर नहीं डाल रही हूँ, केवल इलायची पाउडर डाला है दो और इनको हम लगातार हिलाते हुए चलाएँगे, पकाएँगे, सॉरी। और ये चीनी है जो लगभग घुल चुकी है पानी में। और इस चीनी की हमें कोई चाशनी नहीं बनानी है, केवल इतना पकाना है इस चाशनी और पानी को कि ये हमारे गुलाब जामुनों में अच्छे से सोख सके। ये घुल चुकी है चीनी और अब इसको एक या दो उबाल आने तक ही पकाना है। जैसे ही एक या दो उबाल आ जाएँगे, मैं गैस की फ्लेम बंद कर दूँगी। ये देखिए उबाल आने लग गया है। जो चाशनी है वो ज़्यादा अगर गाढ़ी बना ली तो गुलाब जामुन सख्त रह जाएँगे हमारे। और ये चीनी बिल्कुल साफ़ है मेरी, इसलिए इस पर कोई गंदगी नहीं आ रही। अगर चीनी थोड़ी सी मैली हो तो इस पर काले काले झाग से आ जाते हैं, उसको हम दूध डालकर हटा सकते हैं। इस तरह जब चाशनी उबलने लगे तो इसमें हम दो चम्मच दूध डालते ही सारी गंदगी ऊपर आ जाती है, उसको हटा लें। और चाशनी बनके तैयार है, उसको ढक कर रख देते हैं। इधर जो हमने मावा बनाया है, इसको अब हम हाथ से अच्छे से मसलेंगे। इसको अच्छे से हाथ से मसलेंगे।
और इसकी बाइंडिंग के लिए अब इसमें मैं दो से ढाई चम्मच मैदा ऐड करूँगी। मैदे से हमारे जो गुलाब जामुन हैं, वो तलते वक्त बिल्कुल भी फटते नहीं हैं, बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होते हैं। तो मैं इसमें ढाई चम्मच मैदा ऐड की हूँ और आप इसमें इलायची पाउडर भी डाल सकते हो। मैं इलायची पाउडर डालना भूल गई थी। अब ये देखिए मेरा जो डो है, ये बिल्कुल बढ़िया लगकर तैयार हो चुका है। मावा बिल्कुल बढ़िया सॉफ्ट तैयार हुआ है। अगर आपको ये गूंदते समय मावा टाइट लगे तो आप थोड़ा सा इसमें दूध मिलाकर इसको सॉफ्ट कर सकते हो। और हम एक गुलाब जामुन पहले तल कर देखते हैं। अगर ये बिल्कुल अच्छे से बन जाए तो फिर इसका मतलब है हमारा सारा जो बैटर हमने तैयार किया है, जो मिल्क पाउडर से हमने मावा तैयार किया है, ये बहुत ही बढ़िया तैयार हुआ है गुलाब जामुन बनाने के लिए। और अगर ये पहला गुलाब जामुन हमारा फटता है तो हमें जो तैयार किया है मावा, उसमें थोड़ा सा मैदा और मिलाकर दोबारा से गूंद के और फिर हम बनाएँगे। तो ये देखिए, मैंने जो पहला गुलाब जामुन डाला है, ये बिल्कुल बढ़िया अच्छे से तल चुका है, कहीं से भी फटा नहीं है। और अब हम बाकी के तैयार करते हैं। तो इसके बीच में मैंने एक इलायची का दाना डाला है और इसको इस तरह से करते हुए अच्छे से हम गोल गोल राउंड शेप दे देंगे और कहीं पर भी क्रैक नहीं होने चाहिए। अगर क्रैक होंगे तो फिर तलते समय ये फट जाएँगे और फिर अच्छे नहीं लगते। और अब मैं सात आठ गुलाब जामुन घी में या तेल में आप जो भी लो, उसमें तल लो, मैंने रिफाइंड लिया है। और ज़्यादा न डालें साथ में, क्योंकि गुलाब जामुन जब तलते हैं तो ये फूलते हैं। अगर बहुत ज़्यादा ले लिए तो फिर इनको जगह नहीं मिलेगी कढ़ाई में भूनने के लिए, तलने के लिए, और ये कच्चे रह जाएँगे। और इनके ऊपर हम गरम तेल या घी है वो ऊपर इस तरह से डालते रहें कि ये अच्छे से पक जाएँ और इनको धीरे धीरे बिल्कुल लो फ्लेम पर ही हम पकाएँगे। लो फ्लेम पर पकाएँगे तो हमारे गुलाब जामुन बहुत ही बढ़िया बनकर तैयार होंगे। जो आप देख सकते हो कि लगातार इस तरह से धीरे धीरे हिलाते हुए हमें इनको इस तरह से धीरे धीरे इनको हम ही चलाते हुए पकाएँगे। इनको अलट पलट करते रहेंगे। गैस की फ्लेम हमें बिल्कुल लो रखनी है। अगर हाई फ्लेम रखी तो ये ऊपर से तो हमें दिखेंगे कि सिक गए, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएँगे। बिल्कुल धीरे धीरे हमें पाँच से सात मिनट तक इनको लो फ्लेम पर तलना है। और ये देखिए अब बिल्कुल अच्छे से हमारे जो गुलाब जामुन हैं ये तल चुके हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे।
बहुत ही आराम से निकालेंगे इनको और निकाल कर सीधे जो चाशनी है गरम उसमें डाल देंगे। ये ध्यान रखें, गुलाब जामुन गरम चाशनी को ही अच्छे तरह से सोखते हैं और हमारे जो गुलाब जामुन हैं वो बहुत ही बढ़िया फूल कर तैयार होते हैं। सारे गुलाब जामुन मैंने चाशनी में डाल दिए हैं और अब हम इनको ढक देंगे। इनको ढक देंगे और जो दूसरा हमारा बैटर जो मावा बचा हुआ है उसके भी मैंने इस तरह से अंदर इलायची डालकर ये तैयार कर लिए हैं और इनको भी मैं अब रिफाइंड तेल में बना रही हूँ। तो डालकर इनके ऊपर थोड़ा-थोड़ा गरम तेल प्रेस करके और इनको भी हम अच्छे तरह से लो फ्लेम पर ही पका लेंगे। ये देखिए, ये भी कितने अच्छी तरह से बनकर तैयार हुए हैं। जो मैंने मेज़रमेंट बताया है उस तरह से बनाओगे तो बिल्कुल सॉफ्ट और रसीले गुलाब जामुन बनकर तैयार होंगे। घर में बनाकर आप ज़रूर ट्राई करना, क्योंकि मेरे बच्चों को तो ये बाज़ार से और हलवाई जो बनाते हैं ब्याह शादियों में उनसे भी बहुत अच्छे लगे, इसलिए घर में बनाकर ज़रूर ट्राई करें। और जो दोबारा मैंने गुलाब जामुन डाले हैं चाशनी में, तो जो पहले डाल चुकी थी उनको थोड़ा ऊपर कर देती हूँ, अभी डालें इनको चाशनी में नीचे डुबो देती हूँ और इनको हम ढक देंगे। और हमारे जो गुलाब जामुन हैं बहुत ही बढ़िया पंद्रह मिनट में चाशनी को सोख लेंगे और ये सर्व करने के लिए रेडी होंगे। अगर चाशनी ठंडी हो जाए तो इनको हम चाशनी को फिर से गर्म करके और गुलाब जामुन को पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। ये देखिए कितने सॉफ्ट गुलाब जामुन बन के तैयार हुए हैं, बहुत ही बढ़िया। ये देखिए, आप बिल्कुल भी नहीं सोच सकते कि इस तरह के गुलाब जामुन घर में भी बनाए जा सकते हैं, वो भी मिल्क पाउडर से। और मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और अगर अच्छी वीडियो लगी तो बनाकर ज़रूर ट्राई करें, घर में बच्चों को खिलाएं।